Hello friend, welcome to my channel. आज हम trouser design बनाएंगे। तो trouser design बनाने के लिए जो आपका trouser का कपड़ा है उसमें आपको तीन इंच लंबाई एक्स्ट्रा लेना है। trouser के कपड़े को ओपन करके यहाँ से हम ऐसे फोल्ड करेंगे और इसके किनारे के साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। इस बात का फ्रेंड आपको ध्यान रखना है, आपका जो भी trouser का साइज है उसमें आपको तीन इंच एक्स्ट्रा लंबाई लेना है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। डेढ़ इंच की चौड़ाई नाप कर हमें फिर से कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए, डेढ़ इंच की दूरी पे आपको कपड़े को ऐसे फोल्ड करना है। अब हम इसके किनारे की साइड में सिलाई चला लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से कपड़े को डेढ़ इंच की दूरी पे फोल्ड करते हुए हमें ऐसी नौ लंबी लाइन वाली डिजाइन बनाकर तैयार कर लेनी है। ये देखिए, हमने नौ लंबी लाइन ऐसी बनाई है कपड़े को फोल्ड करते हुए। डेढ़ डेढ़ इंच की दूरी पे हमें कपड़े को फोल्ड करके ऐसी लंबी लाइन बनाकर तैयार कर लेनी है कपड़े में। अब हम डिजाइन को तैयार करने के लिए साढ़े चार इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेंगे। कपड़े की लंबाई हमने चालीस इंच ली है। कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हम इसके किनारे की साइड में एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद सेफ्टी पिन की सहायता से या किसी भी नोकीली चीज़ की सहायता से हम कपड़े को ऐसे सीधा करेंगे। ये देखिए, इसे ऐसे सीधा करने के बाद अब हम इस कपड़े को इस्त्री कर लेंगे। कपड़े को इस्त्री हमने कर लिया है। डिजाइन को तैयार करने के लिए हम कपड़े को यहाँ से ऐसे फोल्ड करेंगे। तो फ्रेंड, कितना फोल्ड करना है ये नाप लेते हैं। ये देखिए, दो इंच की चौड़ाई नापकर इतना आपको फोल्ड करना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। अब हम इस डिज़ाइन को trouser के कपड़े में लगाएंगे। तो जो फ्रेंड हमारा ये trouser का कपड़ा है, इसमें हमने इस्त्री की सहायता से यहाँ पर बकरम को पीछे की साइड में बकरम को ऐसे चिपकाया है। हमने डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाने के लिए कपड़े के ऊपर ऐसे बकरम को चिपकाया है। डिज़ाइन को तैयार करने के बाद हम डिज़ाइन में से बकरम को निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, अब जो हमारा ये चौड़ी पट्टी वाला डिज़ाइन है इसे हम यहाँ पर लगाएंगे। ये देखिए, बीच में हमें यहाँ पर ऐसे लगाना है और इसके ऊपर सिलाई चला लेनी है।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब यहाँ से हम डिजाइन को ऐसे फोल्ड करेंगे और जितना डिजाइन का लंबाई है उतने लंबाई पर हम ऐसे सिलाई चलाएंगे। ये देखिए, हमें ऐसे सिलाई चला लेनी है। यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। बिल्कुल इसी तरीके से फ्रेंड आपको डिजाइन के लंबाई के बराबर ऐसे सिलाई चला लेनी है। अब हम दूसरे साइड से ऐसे कपड़े को फोल्ड करेंगे। जितने दूरी पे हमने सिलाई चलाई है वहाँ से हमें ऐसे कपड़े को फोल्ड करना है। अब हम इसके ऊपर सिलाई चला लेंगे। इस तरीके से फ्रेंड आप इस डिज़ाइन को इजी स्टेप में तैयार कर सकती हैं। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, बिल्कुल इसी तरीके से आपको डिज़ाइन की लंबाई नापकर ऐसे सिलाई करनी है। फिर दूसरे साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करके हमें यहाँ पर इसकी सिलाई कर देनी है। बिल्कुल इसी तरीके से हमें इस लाइन को कंप्लीट कर लेना है। तो ये देखिए, हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। अब हम यहाँ पर कपड़े के ऊपर हल्का सा सिलाई चला लेंगे। ऐसे सिलाई करने के बाद यहाँ किनारे के साइड से हल्का सा कपड़े को कट कर लेंगे। यहाँ से कपड़े को ऐसे कट करने के बाद अब हमें दो इंच दो पॉइंट चौड़ा एक लंबा सा बकरम लेना है। ये देखिए, बकरम की चौड़ाई दो इंच दो पॉइंट है और इसकी लंबाई ट्राउज़र की चौड़ाई के बराबर है। बकरम को कपड़े पे ऐसे चिपकाने के बाद हम दोनों साइड से कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर लगाएंगे। इसे ऐसे फोल्ड करके हम इसके ऊपर एक बराबर में सीधी सिलाई चला लेंगे। तो ये देखिए, सीधी सिलाई चलाते हुए हमने इस लाइन को कंप्लीट कर लिया है। यहाँ से हम धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करने के बाद अब जो हमारा चौड़ी पट्टी का ये डिजाइन है, इसे हमें ऐसे चपटा करके इस्त्री कर लेना है। तो ये देखिए, सारे डिजाइन को ऐसे चपटा करके हमने इस्त्री कर लिया है। इस्त्री करने के बाद अब हमें सुई धागा लेना है और इस डिजाइन को हमें दोनों साइड से ऐसे फोल्ड करना है। ये देखिए, सुई को नीचे की तरफ से ऊपर की तरफ लाएंगे, फिर दोनों साइड से हम ऐसे डिजाइन को फोल्ड करेंगे। अब सुई को पीछे की तरफ डालते हुए हम यहाँ से धागे को ऐसे लॉक करेंगे। ये देखिए, यहाँ से हमें धागे को अच्छे से लॉक कर लेना है।
अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, कितना आसान तरीके से हमने इस डिज़ाइन को तैयार किया है। बिल्कुल इसी तरीके से एक के बाद एक सारे डिज़ाइन को फोल्ड करके हमें इस डिज़ाइन को तैयार कर लेना है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं और रोज़ाना एक नई डिज़ाइन की वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। ये देखिए हमारा दूसरा डिज़ाइन भी तैयार हो चला है। बिल्कुल इसी तरीके से हमने सारे डिज़ाइन को तैयार कर लिया है। अब हमें क्या करना है, यहाँ नीचे की साइड में हम एक सिल्वर कलर का पतला सा लेस लगाएंगे। वैसे आप अपने पसंद के हिसाब से लेस को यहाँ पर ऐसे लगा सकती हैं। डिज़ाइन को लेस में ज्वाइंट करने के बाद अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा लेस को भी सुई धागा के मदद से या फैब्रिक ग्लू के मदद से हमें डिज़ाइन में मोती को लगाना है। मोती को हमें डिज़ाइन के बीच बीच में यहाँ पर लगाना है। तो ये देखिए हमने डिज़ाइन में मोती को लगा लिया है। अब हम डिज़ाइन को उल्टा करेंगे। उल्टा करने के बाद फ्रेंड ये देखिए आप यहाँ से बकरम को इजीली ऐसे निकाल लेंगे। बकरम को निकालने के बाद और ट्राउज़र को तैयार करने के बाद हमारा डिज़ाइन कुछ इस तरीके का दिखेगा। तो फ्रेंड आपको ये डिज़ाइन कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। Thanks for watching my video.